तो स्टूडेंट्स, क्या है मेरे हाथ में? मेरे हाथ में है एक piston और connecting rod. तो आज यहाँ मैं आपको प्रैक्टिकली बताने वाला हूँ कि किस तरह से ये piston और connecting rod की एक असेंबली है बच्चों। और आप सभी जानते हैं हमारे इंजन का जो हार्ट है वो मेनली इसी मैकेनिज्म पे काम करता है, जहां पे हमारा piston जो है connecting rod के साथ मोशन को ट्रांसमिट करता है। तो आइए आज समझते हैं इस पूरे piston और connecting rod की असेंबली डिटेल में। तो बच्चों जैसे आप देख सकते हैं मेरे सामने piston की पूरी असेंबली पड़ी है। तो ये समझ लीजिए ये सारा पार्ट मिलके piston connecting rod की पूरी असेंबली तैयार करता है। जैसी असेंबली मैंने आपको अभी दिखाई कुछ इस तरह की। तो ये कंप्लीट असेंबली जो है वो इन्हीं सबको मिला के बनेगी। अब इसके एक एक पार्ट पे डिस्कशन करते हैं और उसका क्या फंक्शन रहता है हमारे इंजन के मैकेनिज्म में, उस पर भी बात करते हैं। तो यहाँ पे मैं अलग अलग आपको चीजें दिख रही हैं पार्ट, मैं अगर आपको डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ। ये है हमारा piston, ठीक है ना, जिसको हम मेनली piston बोलते हैं। This is our piston, ठीक है। अभी इस पे भी अंदर डिटेलिंग पे आएंगे। ये हैं दो क्लिप दिख रही हैं आपको, ठीक है ना, इनकी भी अभी बात करेंगे। ये है piston पिन, जिसको गडजियन पिन हम लोग बोलते हैं। ये आपको यहाँ पे कुछ रिंग्स दिखाई दे रहे हैं बच्चों, these are called piston rings. इसमें से कुछ compression rings हैं, कुछ ऑयल रिंग्स हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे आप देख सकते हो connecting rod की एक असेंबली दिख रही है। ये जितना भी यूनिट आपस में दिख रही है सब कुछ आपस में अटैच होकर कंप्लीट connecting rod बनाता है। ये connecting rod का अपर एंड है, ये इसका बॉटम एंड है, ठीक है। और ये कंप्लीट इसको बनके कुछ इस तरह की असेंबली हमें दिखाई देती है, ठीक है ना। तो आप सभी लोग जो है वो फंक्शन बहुत अच्छे से जानते हैं कि गैस का कंबशन, जब गैस प्रेशर ऊपर से पड़ता है तो उस मोशन को, piston के डाउनवर्ड मोशन को ये connecting rod जो है वो क्रैंक शाफ्ट के साथ कनेक्ट होके आगे मोशन को ट्रांसमिट करती है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे piston की। देखिए नाउ बच्चों, ये अब आप देख सकते हैं मेरे पास जो है ये piston है। अब इस piston की डिटेलिंग समझते हैं। सबसे पहले piston का बच्चों ये कहलाता है सबसे top portion, this is your head, piston head. तो ये मैंने एक डीजल इंजन का piston लिया है। अब इस डीजल इंजन के piston में अगर आप देखोगे तो ऊपर आपको कुछ स्लॉट सा दिखाई देगा, ये स्लॉट बना हुआ है, ठीक है ना। किसी किसी डीजल इंजन के piston में आप देखोगे तो यहाँ पे जो है वो सर्कुलर प्रॉपर एक स्लॉट होल बना होगा, बाउल टाइप का बना होगा। ये जनरली हम लोग करते हैं जब कंप्रेशन, हमें पता है डीजल इंजन में क्या होता है, जो कंबशन होता है वो कंप्रेशन की वजह से होता है। तो कंप्रेशन के लिए स्पेस देने के लिए, कंप्रेशन के स्पेस को देने के लिए हम यहाँ पे एक स्लॉट क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो ये आपको पेट्रोल इंजन में जो है ये स्लॉट मिसिंग रहेगा। पेट्रोल इंजन के piston में आपको ये स्लॉट देखने को नहीं मिलेगा। पेट्रोल इंजन का piston जनरली फ्लैट होता है, जैसे कि मैंने आपको एक असेंबली अभी दिखाई थी वो पेट्रोल इंजन के, तो वहां आप देखोगे तो ये आपको बिल्कुल फ्लैट दिखाई देगा, ठीक है। अब ये दोनों का कंपैरिजन आप देख सकते हो, दोनों के piston हेड का कंपैरिजन आप देख सकते हो बच्चों, कि जो हमारा डीजल है वो डीजल में आपको स्लॉट दिखाई दे रहा है और पेट्रोल का piston जो आपको बिल्कुल प्लेन दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। क्योंकि पेट्रोल में जो है स्पार्क इग्निशन होता है तो वहां कोई स्पेशल स्लॉट की जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, फ्यूल इंजेक्ट होता है तो उसके लिए एक स्पेस देते हैं हम लोग। तो कभी कभी यहाँ पे आप सेंटर में बिल्कुल होल भी देखोगे हमारे piston के डीजल इंजन के piston में। क्लियर है? तो चलिए अब यहाँ पे देखिए आप, ये रहा मेरा, मैंने क्या बोला, piston हेड। अब piston हेड के नीचे देखिए आप ग्रूविंग हो रखी है, तो ये बच्चों होती है हमारी रिंग ग्रूव्स। तो ये जो ग्रूव्स कटे होते हैं यहाँ पे हमारा एक्चुअल में क्या आता है, हमारे रिंग्स आते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तीन ग्रूव्स आपको मेनली दिखाई देंगे, ठीक है ना। एक तो टॉप ग्रूव दिखाई देगा आपको जहां पे टॉप रिंग आएगा, एक इंटरमीडिएट सेंटर में दिखाई देगा, ठीक है ना, सेंटर वाला दिखाई देगा ये वाला। तो ये क्या है हमारा, that is ये टॉप, ये है इंटरमीडिएट ग्रूव, और एक है हमारा नीचे that is called bottom groove, ठीक है। तो यहाँ पे रिंग्स भी बच्चों इसी तरह से आते हैं। अभी रिंग्स का क्या काम है वो मैं बताता हूँ अभी। तो रिंग्स भी इसी तरह से आते हैं हमारे पास। यहाँ पे आएगा हमारा टॉप रिंग, यहाँ पे आएगा इंटरमीडिएट रिंग और नीचे आएगा हमारा that is called bottom ring. अब जैसे बच्चों आप piston के कई सारे टाइप जानते हो, एक होता है हमारा सॉलिड स्कर्ट piston, एक होता है स्प्लिट स्कर्ट piston, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये है मेरा सॉलिड स्कर्ट piston. ऐसे कई तरह के टाइप होते हैं। तो याद रखिए ऑयल रिंग से, ये रिंग से नीचे जो ग्रूव है, ग्रूव से नीचे का हिस्सा ये piston स्कर्ट कहलाता है बच्चों, this is called piston skirt. और बीच में जो आप होल देख रहे हैं यहाँ पे क्या है आपका, इस होल में क्या आना है आपका, that is gudgeon pin या piston पिन जिसे हम कहते हैं, ठीक है ना, जहां से आपकी connecting rod कनेक्ट रहती है। तो ये था हमारा piston की बात। नाउ ठीक है, बैक टू असेंबली, ठीक है। तो यहाँ पे आप रिंग्स की पोजीशन देख सकते हैं बच्चों, उसी अकॉर्डिंग लगाई है मैंने, that is your top ring, intermediate और ये बॉटम रिंग है। बॉटम रिंग में जो है आपका, अब ये इन रिंग्स के हम दूसरे नाम से भी जानते हैं। जो टॉप रिंग होता है बच्चों वो हमारा मेनली काम आता है कि जब piston और सिलेंडर की वॉल के बीच में हम कहते हैं कि जो एक लीकेज रोकने के लिए हमें वो गैप जो है वो कवर करके चलना पड़ता है, जिससे कि कंबशन जो गैसेस हैं वो हमारे piston के दूसरी साइड में ना आए लीक आउट होके। तो उसको लीकेज को रोकने के लिए हमारे पास ये होते हैं compression rings. जो टॉप रिंग्स है हमारे वो कहलाते हैं compression rings, ठीक है। Same work with intermediate rings. और जो थर्ड वन हमारा जो होता है, इस रिंग में अगर आप देखोगे तो इस रिंग में और इस रिंग में आपको एक अंतर दिखाई देगा। मैं आपको थोड़ा क्लोज व्यू देता हूं इसका। देखिए ये वाला रिंग जो है बच्चों एक सॉलिड रिंग दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है ना। तो ये एक रिंग है जो सॉलिड रिंग है, ये हम क्या कह रहे हैं, कंप्रेशन रिंग। और उसी के तरह अगर मैं ये वाला रिंग दिखाता हूं आपको, जिसको मैंने ऑयल रिंग्स बोला है, इसको अगर आप देखोगे, इसको देखो तो इस वाले रिंग में क्या है, आपको बीच में एक ग्रूव कटा हुआ नजर आएगा। यहीं आप देखोगे सॉलिड रिंग्स में इधर हमारी जो compression rings हैं वो एक सॉलिड रिंग होंगे, ठीक है ना। दोनों में आप अंतर देख सकते हो, यही इनकी पहचान है कि ये एक ऑयल रिंग है और ये एक कंप्रेशन रिंग है, ठीक है। और यहाँ पे एक इसी तरह का ऑयल रिंग के अंदर ही एक ऑयल एक्सपेंडर आता है इस तरह का, जो क्या करता है, इसको हमारा लुब्रिकेशन को होल्ड करके रखता है, लुब्रिकेशन को कैरी करके रखता है। ये ऑयल एक्सपेंडर है, ठीक है ना, ताकि जब piston हमारा डिप होगा तो इसमें ऑयल जो है वो कैरी रहेगा, जिससे वॉल और piston की वॉल और सिलेंडर वॉल दोनों जो है वेट रहेंगी हमारे लुब्रिकेशन से।
नाउ अब यहाँ पे हमारी connecting rod दिख रही है आपको। तो connecting rod का ये वाला हिस्सा, ये नीचे का हिस्सा, जो ये वाला हिस्सा है connecting rod का, ये कहलाता है स्मॉल एंड, और ये वाला हिस्सा कहलाता है लार्ज एंड। लार्ज एंड अभी मैंने पूरा नहीं लगाया है। लार्ज एंड में इसके नीचे एक कैप लगती है, ये कैप नजर आ रही है आपको, ठीक है ना, जो कैप एक बोल्ट के साथ लगती है, और बोल्ट हमारे किस तरह के होते हैं, ये टी बोल्ट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे लास्ट चीज मैंने बतानी रह गई, that is your piston pin. This is your piston pin, जिसको गडजॉन पिन बोलते हैं। देखिए सिंपल सिलेंड्रिकल है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसका एक तरफ का डाया जो है वो बड़ा होता है और एक तरफ का डाया जो है वो छोटा होता है, ठीक है ना, ताकि जो है इजीली इंसर्ट हो सके। ये piston पिन भी बच्चों कई तरह की होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक one of the simple float हमारी फुल फ्लोटेड पिन है, ठीक है ना। अगर आप इसके टाइप देखेंगे तो कई तरह के होगी, half floated, full floated, rigid, fixed. तो यहाँ पे हमारी फुल फ्लोटेड पिन है, ठीक है ना। उसके साथ हमने यहाँ पे लगाई है, these are called circlips. ये सर्क्लिप्स हैं जो इस piston पिन को प्रॉपरली होल्ड करके रखेंगी। तो चलिए इनकी असेंबली करके दिखाता हूं मैं कितना सिंपल है। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले मैं लेता हूं यहाँ पे piston, ठीक है, ये हमारा piston है। तो piston में सबसे पहले आपको आपके रिंग्स चढ़ाने हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ऑयल रिंग चढ़ाता हूँ। देखिए ऑयल रिंग में मैंने कहा था ये ऑयल एक्सपेंडर है, तो ऑयल एक्सपेंडर जो है आपका इस ऑयल रिंग के अंदर आना चाहिए, ठीक है ना। ये इसके अंदर आ जाता है, इसके अंदर फिट हो जाता है। अब आपकी मर्जी है, इसके साथ साथ इसे चढ़ा सकते हो या फिर इसको अलग अलग भी चढ़ा सकते हो। तो पहले मैं चलो अलग चढ़ा देता हूँ। देखिए ये तो आराम से इसके अंदर फिट हो जाएगा क्योंकि ये ईजिली एक्सपेंड हो जाता है, ठीक है ना। तो इसको तो आप इसके अंदर आराम से फिट कर सकते हो और ये आपके सबसे बॉटम जो बॉटम ग्रूव है उसके अंदर आ जाएगा। ये आपके बॉटम ग्रूव में ऐसे प्लेस हो जाएगा इजीली, और उसके बाद आप इसे कंप्रेस कर सकते हो, ये अपने स्लॉट में इस तरह से फिट हो जाएगा। याद रखिए बच्चों, कभी भी ये फिक्स फिट नहीं होता है, ये हमेशा लूज फिट रहते हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये सिलेंडर के साथ जब कंप्रेस होते हैं तब ये बिल्कुल प्रॉपर फिट होते हैं। तो इसको आप ऐसे ही लूज ही रखोगे। उसके बाद आप ये रिंग चढ़ाओगे। रिंग चढ़ाते हुए ध्यान रखिएगा बच्चों, रिंग जो है वो भी कास्ट आयरन मटेरियल के बने होते हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं ब्रिटल होते हैं, तो जिसकी वजह से चांसेस रहता है कि कहीं ये ब्रेक ना हो जाए। तो इसलिए आराम से जब भी इसे चढ़ाएं तो बहुत आराम से स्मूथली चढ़ाना होता है। हल्का सा इसे पुल करके आप खींचेंगे तो इसके अंदर ये घुस जाएगा, ठीक है। तो इसको आराम से इसके साथ घुमा के हम ऐसे फिट कर देते हैं एक एक करके, ठीक है। ये एक्सपेंडर जो है वो इसके अंदर आ जाना चाहिए। अब आप देख सकते हो कि कितना आसानी से ये इसके अंदर फिट हो गया है, और अब आप इसे कंप्रेस भी करें तो ये पूरा इसके अंदर आराम से फिट हो चुका है, ठीक है ना। तो ऐसे ही लूज फिट रहेगा बच्चों इसके साथ ये, ठीक है। जब ताकि जो इसका काम क्या बताया था मैंने, they are oil rings. तो यहाँ पे स्लॉट में जब यह piston आपका नीचे डिप करता है तो डिप करने पे piston जो है यहाँ पे क्या लेके आता है, ऑयल अपने साथ कैरी करके रखता है, जिससे वॉल और इसके बीच में फ्रिक्शन जो है वो मिनिमम रहता है। क्लियर है। उसके बाद आप अपनी इंटरमीडिएट रिंग चढ़ा सकते हैं। तो मैं इंटरमीडिएट को नहीं चढ़ा रहा हूँ, सीधा मैं टॉप चढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। तो जैसा टॉप चढ़ा रहा हूँ वैसे इंटरमीडिएट चढ़ेगा। तो याद रखिएगा हमेशा ध्यान रखें, पहले एक स्लॉट को इस तरह से चढ़ाएं कि एक स्लॉट को आप पहले अंदर डाल दें, उसके बाद इसे घुमाएं। तो इस तरह से देख सकते हैं हम कि हमारा कंप्रेशन रिंग भी जो है वो आ गया है, ठीक है ना। और सभी जो है वो इस तरह के लूज फिट होते हैं, क्लियर है। तो अब ये रिंग्स हमारे आगे सेम ऐसे इंटरमीडिएट रिंग्स भी आप लगा लेंगे। नाउ अब उसके बाद हम क्या करें, अब इसको किनारे रख देते हैं। अब आते हैं हम अपनी connecting rod में। तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि connecting rod का एक है हमारा ये स्मॉल एंड और एक है हमारा बिग एंड। बिग एंड के साथ आपको सबसे पहले जो है वो कैप कनेक्ट करनी पड़ेगी। This is your cap. तो इस कैप को कनेक्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे बोल्ट इंसर्ट करेंगे। तो याद रखिए बच्चों, बोल्ट में जो है वो स्लॉट बना हुआ है, टी बोल्ट है हमारा। और यहाँ पे आप देखोगे एक साइड जो है बोल्ट का वो सेमी सर्कुलर सा है, ठीक है ना। बोल्ट का एक साइड जो है वो सेमी सर्कुलर आर्क है। तो याद रखिएगा सेम इसमें भी जो है आपका एक सेमी सर्कुलर आर्क स्लॉट होता है, तो उसके अकॉर्डिंग आप इसके अंदर इंसर्ट करेंगे, ठीक है ना। तो ये एक बारी में पूरा इंसर्ट नहीं होगा, तो आपको इसको हैमरिंग करके अंदर इंसर्ट करना पड़ेगा। ना दूसरी साइड भी आप क्या करें, सेम वही सेमी सर्कुलर आर्क वाली साइड को ऐसे डाल दें और अब आप इसे हैमरिंग करके अंदर इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद इस कैप को आप इसके साथ इंसर्ट करें। बस ध्यान रखिए बच्चों, यहाँ पे एक स्लॉट है, यहाँ पे आपको एक स्लॉट दिखाई दे रहा है, मैं नजदीक से दिखाता हूं आपको। एक यहाँ पे आपको एक स्लॉट सा दिखाई दे रहा होगा कॉर्नर में, कुछ इस तरह से देखो, यहाँ पे एक स्लॉट सा है। सेम ऐसा ही स्लॉट जो है वो लोअर कैप में भी है, ठीक है ना। तो अब याद रखिएगा ये स्लॉट जो है वो एक दूसरे के अपोजिट साइड में आता है, मतलब जैसा स्लॉट यहाँ है ऐसा ही, तो आप जब ऐसे लगाएंगे तो ये इस तरह से लगेगा, ठीक है। मतलब एक स्लॉट जो है वो इस साइड चले गया है और एक स्लॉट जो है वो इस साइड है, क्लियर है, ठीक है ना। याद रखिए ये जो हिस्सा है हमारा वो क्रैंक शाफ्ट में जुड़ता है, ये जो हिस्सा हमारा क्रैंक शाफ्ट में जुड़ता है, तो यहाँ पे बच्चों बियरिंग आता है हमारा, ठीक है ना। तो इसीलिए यहाँ पे बियरिंग की लुब्रिकेशन वगैरह के लिए भी यहाँ पे ग्रूव दिया रहता है, आपको ग्रूव दिखाई दे रहा होगा, ठीक है ना। तो ये कूलिंग सिस्टम जब मैं बताऊंगा एक दिन आपको लुब्रिकेशन सिस्टम, तो तब इन ग्रूव्स की बात करूंगा। ये ग्रूव आपको हर जगह दिखाई देगा, connecting rod के टॉप बियरिंग में भी, जो ऊपर बियरिंग आएगा स्मॉल एंड की तरफ वहां पे भी, लार्ज एंड की तरफ जो बियरिंग आएगा वहां पे भी। तो स्मॉल एंड और लार्ज एंड दोनों बियरिंग के लिए यहाँ पे हमें ये नजर आता है, ठीक है। बस अब इसके अंदर इसको इंसर्ट कर देंगे बच्चों। तो अब ये प्रॉपर इंसर्ट तभी होगा जब आप इसे थोड़ी सी हैमरिंग करेंगे।
देखिए अब ये पूरी तरह से इंसर्ट हो चुका है। अब आप इसके नट जो है वो लगा दीजिए कुछ इस तरह से। नाउ ठीक है, अब हमारी connecting rod जो है वो कंप्लीटली तैयार हो गई है बच्चों। काफी छोटी छोटी चीजें और भी हैं जो आप देख सकते हैं, जैसे connecting rod का सेक्शन अगर आप देखो तो आपको कुछ I section जैसा दिखाई देता है, विच है सबसे हाईएस्ट स्ट्रेंथ हमें देखने को मिलती है। बस अब piston और connecting rod को दोनों को आपको कनेक्ट करना है, तो किसके थ्रू करेंगे? You have a gudgeon pin या piston पिन जिसे कहते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा था कि piston पिन को इसमें डालते समय ये ध्यान रखें कि जो पिन है आपकी वो एक तरफ लार्जर डाया है और एक तरफ स्मॉल डाया है बच्चों, तो ये आपको ध्यान रखना है। वैसे भी पता चल जाएगा क्योंकि जब आप इंसर्ट करेंगे तो लार्जर डाया स्मॉल वाले में इंसर्ट नहीं होगा, ठीक है ना। लार्जर डाया जो आपको क्या करना है, स्मॉल डाया को लार्जर में इंसर्ट करना है पहले। तो स्मॉल डाया जहां पे है उसको आप लार्जर में इंसर्ट करेंगे तो ये इजिली जो है इसके अंदर इंसर्ट हो जाएगा कुछ ऐसे, ठीक है। तो आपको पूरा इंसर्ट नहीं करना है क्योंकि बीच में आपको connecting rod फिट करनी है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बीच में क्या होगा, connecting rod आपकी आएगी। तो मैं यहाँ पे इसे हटा देता हूँ और यहाँ पे लगाता हूँ connecting rod हमारी, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये connecting rod यहाँ पे फिट हो जाएगी कुछ ऐसे। तो आप इसके थ्रू आप बाईपास कर लीजिए इस पिन को कुछ ऐसे, और ये यहाँ से। अब देखिए ये कनेक्शन जो है वो इजीली हो चुका है, लेकिन जो है आपकी पिन जो है वो बाहर आ सकती है। तो जैसे मैंने कहा था ये फुली फ्लोटेड पिन है क्योंकि ये इधर उधर कहीं भी जा सकती है। तो इस पे लगाते हैं हम लोग ये सर क्लिप, इस क्लिप से जो है ये हमारी फिक्स हो जाती है। तो यहाँ पे क्लिप क्या है, आप कंप्रेस करिए इस क्लिप को, किसी भी प्लायर से आप कर सकते हैं, कंप्रेस करके इसके अंदर इसे फिट कर दीजिए कुछ ऐसे, ठीक है। तो एक क्लिप यहाँ फिट हो गई आपकी, सेम कुछ एक क्लिप को आप यहाँ फिट कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह से। तो ये बच्चों देख सकते हैं आप कंप्लीट जो है एक डीजल इंजन की piston connecting rod assembly हमने तैयार कर ली है। क्लियर है, समझ आई बात? तो I hope आप लोगों के समझ में आया होगा कि कैसे ये piston assembly तैयार करते हैं। आने वाले दिनों में इसके साथ हम क्रैंकशाफ्ट कनेक्ट करके भी पूरे इंजन मैकेनिज्म की असेंबली करेंगे। Thank you very much.